बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाइन्थ क्लास बच्चों, आज का जो सा हमारा टॉपिक है वो चैप्टर नंबर नाइन के न्यूमेरिकल से रिलेटेड है। जो चैप्टर नंबर नाइन है इसमें हमारे जो से न्यूमेरिकल्स हैं वो बेसिकली आप लोगों के rate of flow of heat जो आप लोगों ने Thermal Conductivity पढ़ा है ये उससे रिलेटेड है। हमारे पास जो न्यूमेरिकल नंबर 9.1 है उसमें हमारे पास है एक घर की 20 सेंटीमीटर मोटाई की कंक्रीट की छत का एरिया 200 मीटर स्क्वायर है। The concrete roof of a house of thickness 20 centimetre has an area 200 metre square. यहाँ पर देखिए हमारे पास दो वैल्यूज दे दी गई हैं, area is equal to two, two hundred metre square और जो हमारे पास जो लेंथ दे दी गई है जिसको मोटाई के उसमें दिया गया है L is equal to 20 centimetre. As you know कि हमारे पास जो लेंथ है उसका जो सा यूनिट है वो हमारे पास मीटर होता है, इसलिए हम लोग 20 सेंटीमीटर को यूनिट, अ, मीटर में कन्वर्ट कर देंगे और वो हमारे पास हो जाएगा 0.2 मीटर। उसके बाद जो हमें बताया गया वो ये है the temperature inside the house is 15 degree centigrade and outside is 35 degree centigrade. घर के अंदरूनी, घर का जो सा अंदरूनी टेम्परेचर है वो 15 डिग्री सेंटीग्रेड है और जो बाहर का टेम्परेचर है वो हमारे पास 35 डिग्री सेंटीग्रेड है। तो जो हमारे पास ज़्यादा टेम्परेचर होगा टी वन उसको हम लोग ले लेंगे 35 डिग्री सेंटी, टी वन ले लेंगे और वो हो जाएगा 35 degree centigrade. As you know जो टेम्परेचर का यूनिट है वो हमारे पास क्या होता है केल्विन, तो हम लोग 35 में 273 को ऐड कर देंगे तो वो हमारे पास आ जाएगा 308 केल्विन। उसके बाद हमारे पास टी टू है जो कि हमारे पास, अ, 15 डिग्री सेंटीग्रेड है। सेम वही मेथड 15 डिग्री को हम लोग केल्विन में, अ, कन्वर्ट कर देंगे तो वो हमारे पास आ जाएगा 15 plus 273 is equal to 288 kelvin. उसके बाद यहाँ पर देखिए हमें के कांस्टेंट की वैल्यू भी दे दी गई है। वो शरह मालूम करें जिससे थर्मल एनर्जी छत से गुजरेगी। Find the rate of, find the rate at which thermal energy will be conducted through the roof. हम लोगों ने क्यू ओवर, अ, टी को फाइंड आउट करना है और जो इसमें हमें के की वैल्यू दे दी गई है वो हमारे पास है 0.65 वाट पर मीटर पर केल्विन। फाइंड आउट हम लोगों ने करना है क्यू ओवर टी, इसको फाइंड आउट करना है। आपके पास Thermal Conductivity का फार्मूला आप सबको याद होगा जो कि था हमारे पास Q over T is equal to area into T one minus T two into K over L. Q over T को हम लोगों ने फाइंड आउट करना है तो बाकी जितनी भी वैल्यूज थी यहाँ पर देखें एरिया की value T one minus T two की वैल्यू, ये जितनी भी वैल्यूज थी इन सबको हम लोगों ने राइट डाउन किया। राइट डाउन करने के बाद जब कैलकुलेटर के ऊपर कैलकुलेशन की तो हमारे पास जो आंसर आ गया वो हमारे पास आ गया 13,000 जाउल पर सेकेंड। अब ये कैसे निकला है देखें, जो हमारे पास हीट है उसका यूनिट क्या होता है जाउल, और टी जो है उसका यूनिट सेकंड होता है, लेकिन वो नीचे था तो इसीलिए जब वो ऊपर आएगा तो वो पर सेकंड में कन्वर्ट हो जाएगा।
अब हम लोग अपना 9.2 numerical सॉल्व करते हैं जो कि हमारे पास है। इसमें ये देखें जो हमें एरिया दे दिया गया है वो हमारे पास है 2.5 पॉइंट फाइव इंटू टू मीटर। आप लोगों को देखें ये इसमें लेंथ इंटू विड्थ दे दी गई है। हम लोगों ने जो हमारा गिवन डाटा है उसमें लिख दिया area is equal to two point zero into two point five metre is equal to five metre square. How much heat is lost, मतलब इस शुरू स्टार्ट में ही हमें बता दिया है कि हम लोगों ने हीट को फाइंड आउट करना है, तो हम लोगों ने ये चीज़ कर ली। उसके बाद सारी वैल्यूज फाइंड आउट करते हैं। टाइम इसमें हमें दे दिया गया वन आवर, एक घंटा। तो आप लोगों को पता है टाइम का यूनिट जो है वो हमारे पास सेकंड होता है। तो हम लोगों ने क्या किया, एक घंटे में सिक्सटी मिनट और एक मिनट में सिक्सटी सेकंड होते हैं, दोनों का आपस में मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास आ गया थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड। उसके बाद हमारे पास यहाँ पर देखें टी वन और टी टू भी दे दिया गया है। जो ज़्यादा वाला टेम्परेचर है वो टी वन हो जाएगा और जो ज़्यादा टू, अ, कम वाला टेम्परेचर है वो टी टू के उसमें आ जाएगा। अब टी वन हमारे पास ट्वेंटी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड दे दिया गया है, तो हम लोगों ने क्या करना है, हम लोगों ने, अ, यहाँ पर ये करना है कि जो 25 डिग्री सेंटीग्रेड है उसमें हम लोगों ने 273 को ऐड कर देना है। उसके बाद जो सा हमारे पास दूसरा टेम्परेचर है वो हमारे पास है 5 डिग्री सेंटीग्रेड, तो हम लोगों ने क्या किया, सेम वही मेथड हम लोगों ने उसमें 273 को ऐड किया तो हमारे पास दूसरी वैल्यू निकल आई 278 केल्विन। उसके बाद देखें यहाँ पर ही हम लोग फाइंड आउट कर लेते हैं T one minus T two, तो 298 में से हम लोगों ने 278 को माइनस किया तो हमारे पास 20 केल्विन आ गया। उसके बाद L is equal to zero point eight centimetre है, लेंथ का यूनिट क्योंकि मीटर होता है इसलिए हम लोगों ने इसको मीटर में कन्वर्ट कर दिया और हमारे पास जो वैल्यू निकल आई वो आ गई zero point double zero eight metre. उसके बाद फाइंड आउट करने में, जैसे कि फर्स्ट स्टेप में ही उन्होंने हमें बता दिया था फर्स्ट स्टेटमेंट के स्टार्ट में कि क्यू को आप लोगों ने फाइंड आउट करना है, तो उसके लिए सेम वही formula Q over T is equal to area T one minus T two into K over L. Q को, अ, क्यू ओवर टी की जगह पर उसकी वैल्यू लिख दी हम लोगों ने और बाकी सारी वैल्यूज़ को पुट कर दिया। ए की जगह पर five, T one minus T two हमारे पास ट्वेंटी आया, के की वैल्यू हमारे पास जीरो पॉइंट एट है और, और divided by zero point double zero eight. उसके बाद हम लोगों ने क्या किया, जो ये हमारा थर्टी सिक्स हंड्रेड है इसको हम दूसरी साइड पर ले गए और जब दूसरी साइड पर लेकर गए तो सारी कैल-, वो ऊपर की तरफ चला गया और सारी कैलकुलेशन करने के बाद जो हमारे पास आंसर आया वो हमारे पास ये एक लॉन्ग आंसर आया था। ठीक है, इसको हम लोगों ने टेन की पावर में लिख दिया, एक दो तीन चार पाँच छः सात पॉइंट को हम लोगों ने यहाँ पर लगा दिया तो three point six into ten raise to power seven joule, क्योंकि हम लोगों ने हीट को फाइंड आउट करना है इसलिए जो इसका यूनिट हो जाएगा वो हमारे पास हो जाएगा जाउल। ओके बच्चों, अल्लाह हाफिज़, ख्याल रखना अपना।